लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें हलो कौन सिंदर जी हाद जी कैसी है क्या कर रही है जी मैं मैं नहां रही हूँ कवर नहीं करें कि अब टारो कर रहा हूँ तुम्हें जरूरा हो आओ की लला था यह अच्छा बाबार बावाज मामे मामे कमाँ मामे हरी अब जल्दी चलो कहा मैंने कहा था न मुझे श्रेश्ट अभीनेता चुना गया बहुत बड़ा समारा होगा मेरी बहा कैसे रुरते अरे बहा जरूत कैसे नहीं जानती हो वहां कौन को ला रहा है अपना अमर मेरे पराने मालिक रामशरूप जी और उनकी बेवी राधा अब बहुत बड़े बड़े लोग आएंगे मेरा स्वाधत हो और वहां मेरी मान रहा हूँ यह कैसे हो सकता है मैं यहीं बैठे-बैठे सब देख लोग भायजान जल्दी चलो मैं तरफ की हो तेना खूब नाम हो बेटे नच मेरी जान फाथाथाथाथाथ ऐय सलूब वप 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 अरे सब लोग मिलकर आये हो क्या बात है माजी हमें थोड़ी देर की छुटी दे दो किसलिए आज हमारे मालिक को बहुत बड़ा आइना मिलेगा लोग हमारे मालिक की कितनी इजर्द करते हैं हम भी देखेंगे सब जाना चाहते हो क्या हा अच्छा जाओ ये भी मेरे बेटे का स्वागत समार हो देखना चाहते है उसकी तारिफ संदा चाहते है मैं तो उसकी माँ हूँ मैं भी जाओंगे माजी ट्राइवर सब चले गए टाइकसी लाओं नहीं नहीं तुम जाओ अच्छा अरे कहा जा लियो इंविटेशन काड़ है अटिये फिचे अटिये जाइए जाइए मिस्टर संदर को एसुसेशन की तरफ से ये ट्रॉफी प्रदान की जाती है लेडीज एंड लेडास अटिये फिर्टेशन के लिए जिस तरह तेल की पत्ती की और दिया सलाई की जरूरत होती है उसी तरह एक कलाकार को चमकाने की लिए प्रेणा की साधन की और कला के कदरदानों की जरूरत होती है मुझे ये कहकर किसी ने प्रेणा दे क्या लाइक यो एनसेस मेरे मित्र अमर ने साधन दुटा और आप सब सेनिमा प्रेमियों ने मेरी कला की कदर की अगर मुझे ये सारे सहयोग ना मिलते तो आज ये होटल बॉष सुंदर होटल में बॉष ही बना रहता है बोलो सेंग मेरी इस तरक्टी में आप सब कहाँ फूलों के हार का हगदार मैं नहीं बलके आप सब हैं कि आज जो मुझे शारत मिली जो दौलत मिली है जो इज़त मिली है ये सब आप लोगों की वजए से जिसके लिए मैं आप सब काभारी हूँ अब अब अंत में मैं भगवान से प्रास्ना करता हूँ कि आपकी प्यार भरी महर्बानी और कदरदानी की कलियां ज़्दा मेरे घले में माला बन कर महती रहें हैं कि अलोज अब कि अधिस दॉफ अधियां कि इस दूप अधियां कि आख इस दूप कि अधि वही थेख, आगे मत कर, अमा, शेसब क्या है, केसी नजर उता रही है, मेरे पुल्ची पर मेजाने कैसी कैसी नजर पड़ी होगी, आप फार फार कर देख रहे थे सब लोग, लेकिन मा, तुम तो वहां नहीं आई, तुमें कैसे मालूँ, मैंने सब कुछ देखा है, सब कुछ सुना, क्या घर में बैटे बैटे गयां द्रेश्ट्री मिल गई, अच्छा मा, ये बताओ, मैंने वहां क्या क्या कहा, दिये को रो अच्छा मैं ये बताओ, मैंने बिना लिखें वह भाशन दिया, कैसे रहा, बहुत अच्छा था, हारे, तुने कहा किसी ने प्रेहना दी, कौन है वो, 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 तुम, मेरी मा, देख, मैं भी तेरी कदर दानू, तेरे दस्तखत लाई हूँ, ये क्या मकुडी की दां क की तरह लिखा है, मा, तुम मा पहुची कैसे, कैसे भी पहुची, आज मुचे मालू हो गया, मेरा बेटा कितना गुनी है, कितना चाहते हैं उसे लोग, ये सब तुम्हारे चरणों का परताब है मा, तुम्हारे आशिरवास से मुचे नाम मिला है, धन संपत्ती मिली है, तुम मुचे बिचड़ने जाए, बेटे, ऐसा क्यों कहती हूं, मा, जैसे अंधा अपने लाठी को पास रखता है, उसी तरह, मा भी अपनी संतान को हमेशा अपने पास रखना चाहती, ये देख बेटे, ये देख, तुम्हारे मेरे मुठी में है, मुझे तुम्हारे कोई क्या लग नहीं कर सकता, मा, कितना फ्रेम है तुम्हारा मुझे पर, आया, दाता, मैं क्या करो मा जी, सुन्दर को जाने में देर हो रही है, देखा मा, आ गया दाता मुझे तुमसे अलग करने के लिए, दाता, तुम जाओ, मा, ये दाता मुझे तुमसे क्या अलग करेगा, लेकिन बात दरसल यह हमाँ हम सब कलाकार एक अपते के लिए बाहर जा रहा है क्यों वो यतीम और अपाहद बच्चों के लिए फन एकटा करना है प्रोग्राम भी करेंगे दूसरे सब कलाकार जाएं और मैं न जाओं ये ठीक लगता है न मा तो वापस कब आएगा हाँ आद बारा तरह कल से उननीस तरह तक प्रोग्राम बीस को यह जानता है न क्यों पूछ रहे अच्छी तरह जानता हूं मा वीस तरह को पिता जी का श्राद है इसलिए मैं दातराम को साथ नहीं ले जा रहा वह यहां सारा इंतिजाम कर देगा और मैं ठीक वक्ते पहुंच जाओंगा रात का वक्त है गाड़ी धीरे धीरे चलवाना डर्थी क्यों हो मा तुम्हारा बेटा तुम्हारी मुठी में है कि दीन दुखी और अपाहिज बच्चों के साहतार फिल्म कलाकारों का मनोरंजन कायरेक्रम परिवान नियोजन जाओ प्रभू आईये आईये सेयोड साथ नमस्ते संदे साथ आपकी साहता से हमारे आश्रम को बहुत पंद मिला है इतना पैसा आज तर किसी प्रोग्राम में नहीं है अच्छा ये सब आश्रम के बच्चे है सब के सब बड़े मासूम है चाचा ये लो इस गुलाब का हत तो सरिफ एक ही चाचा को था मैं उस लयक कहा हूँ लेकिन इतना याद रुखो मेरे बच्चो लेरी सारी जिंदगी तुम सब के लिए है सुन्दर चाचा हमारे लिए एक प्रोग्रम और करो कि एक दिन हमारे लिए और ठैरो चाचा हमारी मदद करो अक्षेज करो सूंदधा यह बैधिदि बोलनें सकती 25 कुणगी चाचा एक प्रोग्राम और करो मेरी बैची, भगवान ने तुम्हे इतना खूबसूरत बनाया, लेकिन तुम्हारे साथ इंसाफ नहीं किया, मैं तुम्हारे लिए प्रोग्राम जरूर करूँगा, बल्के कल ही करूँगा, कल, ये लो, जुब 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 हेलो, हेलो, एक्सचेंज, फिर से कोशिश कीजिए, जी हाँ, बहुत जरूरी काम है, बहुत जरूरी, क्या, लाइन खराब है, प्लीज, फिर से कोशिश कीजिए, जी हाँ कहकर गया था, फिताची के शराद पर जरूर आ जाओगा, कितना लाब परवावता जा रहा है, चिंतना करूमा, वो आएगा, जरूर रहा, मैं एक बार फिर कोशिश करता हूँ काम थाय हमारे प्रोग्राम, क्या प्रूर्भर लोगनों मेरा समूर्स अधर समर्वर्ढ करना है, क्या नोу च्पत क्यों हो हो है, नहें तर आदर सम्कार Carbon Union, कि अखर और फिर के नहीं पर जरूरने करने कीक 왜ैनि ज़ाइंक रातु है। मा, मा मैं क्या करूँ, मुझे यार दे रहा है। किया बड़ा अद्मी बन जाने के बाद यह यार दिलाना पड़ता है। मा कौन है, बाप कौन है। उनके लिए भी कुछ फर्शन है। अगर साल में एक दिन की पिता को यार करनी की फुर्शत न मिले। तो किस का होगा यह पैसा यह ना। जरह सोच कर दें, तेरी इस लाप औरवाई से कितना दुख हो आए। मा, मुझे माफ कर दो, वहां बिचारे दिन दुखी अपाजों के आंसों ने, मेरी याद को अपाज बना दिया। उनकी मदद करने के जोश में भूल गया। कि मुझे पिता जी की शराद बर घर लोड़ना है, माफ कर दे, मा, माफ कर दे। अगर बेटी। तो देन दुखी अपाजों के सेवा के लिए रुखया था। तो इससे बढ़कर कोई शराद नहीं पे दे। मा, मा, तुम कितने महार हो। अलेकिन बेटी, ये कभी मत भूलना। बेटी के बिना माफ कितने अपाज होती। ये ज़र कुछ ने चाहिए। बस मेरी एक इच्छा है। क्या करो, मा? मैं अपने बेटी के गोज में तम तूडू। यही मेरी एक छोटी सी इच्छा है। मेरी अंतिम घड़ में मुझसे दूर नहोना बेटे। ये कैसी बात करी ये, मा? पकला कहीं का। मा, पैरे तुम मेरी एक छप पूरी करो। देख, ऐसी वैसी बूरी बात मुझसे निका लिए, तो चपत का। चपत नहीं। तुमारे हाथ की बास ही रोटी खाऊंगा। यहां बैटो मा, बैटो मा, बैटो जाओ। यहां बैटो मा, अपना हाथ अचलाओ। अरे, तु तो बासे रोटी लाने के लिए गया था। लेकिन यह क्या। थाली भी पुरानी लिए आया। पेते, तुझे पुरानी चीजन से इतना प्यार क्यो है। मा, तुम भी तो पुरानी हो, ओल्ड। क्या मैं अपनी मा को भूल सकता हूँ। खिला ना मा। ओल्ड इस गोल्ड। जाए। नमस्ते नमस्ते मैं आपको पच्छाना नहीं। भायाजान आप आप एंडिया रेडियो से इंटर्वीव के लिए आई है। कहां से? आप एंडिया रेडियो से राची ना थेंक्यू निस्टर सुन्दर मैं आपका ज्यादा काइम नहीं लूगी क्यूंकि मैं जानती हूँ कि आपका टाइम बहुत खीमती है। मैं आपसे कुछ सवाल पुछू? हाँ, हाँ, शौक से पूछिए। ये लिजी। ये लिजी। आपकी उमर क्या है? क्योंकि हमारे फिल्म लाइन में जितनी हिरोईंस है वो सब बेबी है और जितने हिरोईंस है वो सब बाबा है। अच्छा, आप पढ़े कहां तक है? माफ किजिए, ये कान में बताने वाली बात है। क्योंकि मेरी पढ़ाई का रेकॉर्ड हिंदुस्तान के किसी स्कूल में नहीं है। एक्टर हूँ ना। सुन्दर साथ, आप अपनी पहली जिंदगी और आज की जिंदगी में कौन सा बड़ा फरक मैंसुस करते हैं। आपके सवाल का जवाब उस दिवार पर है। मैं एक बदसूरत इंसान था, जिसका सर हमेशा शर्म के मारे नीचे जुकावा रहता था। उसके बाद होटल बॉइ बना। अब फर अपने दोस्त और फिल्म वालों की महरबानी से एक्टर बन गया। फरिस्टा और ताबस्टा आज ये नाचीस खादिम आपके सामने खड़ा है। गुज। अपनी गुजरी जिंदेगी में उठाई तकलीफों का थोड़ा सखाता। तकलीफ एक छोटे पत्थर की तरह है। अगर उस पत्थर को आँखों के पास रखकर देखें तो पहार जैसा दिखाई देता है। अगर उसे बहुत दूर रखकर देखें तो छोटा नजर आता है। तिनके की तरह। अगर उसे पैरों के नीचे दबा दें तो छुप जाता है। मानो तो तकलिय फ्यांद मानो तो कुछ नहीं करट मिस्टर सुन्दै आपको कभी अपने होटल बॉय के जीवन की याद आती है कभी नहीं भूलता उससे मैं और नहीं भूलूँगा इसलिए तुम मैं अरे तर्दागाम वहां टंगी वी हमारे होटल बॉया और पोशाग कहा है अजयान इतने अलिशान मकान की दीवार पर वह पोशाग बड़ी भग्दी लग रही थी मैंने हता गया शाग बहले उसे मेरी टेंगा मगर बाइब आइसे बॉट मैरत वह पोशाग मेरी नजरों के सामने रहती है तो मुझे पर पैसे कर नशा नहीं चड़ता हूं अंकार मेरे पास तक नहीं पढ़कता हूं जब भी कभी मैं यह सोचकर हसता हूं कि छी मैं वह पोशाग पहनता था तो आप जानती हो पोशाग हसकर मुझे क्या जवाब देती थी कि अरे बुद्धू मुझे पहनने से ही तुझे यह पोशाग मिली वो पोशाग मुझे मेरी पिछली आवकाद भूने नहीं देती मैंने मा से कहा था मैं बड़ा बंकर भे खुद को नहीं भूना उस वचन की याद दिलाजती है वो पोशाग स्वारी मरब मा था नाम लेती ही मा की यादा आगी बहुत देर हुई मा से मिले हूँ जरा जंदी बोचे आख की शादी कब होगी शादी मेरी भी शादी होगी आप तो जानती है हिंदुस्तान में माबाब की इच्छा की विरुद शादी नहीं हो सकती मैं भी अपनी मा से पूछूँगा और मुझे यकीन है कि मेरी मा मुझे जरूर इजासत देगी क्योंके मैं ब्रेम विवाह करूँगा यानिके लव मैरेज मैं अपनी शादी का इंविटेशन कार्ड आपको भीचूँगा आप दरूर आइए अपने साथ अपने स्टाफ को भी लाइए अच्छा तो आप सुनने वाले भाईयों को सुन्दर कर नमश्का अभी आप सुन्दर से रेडियो ये इंट्रिव्य सुन्दर है हमारा अगला अगार्य अपने सुन्दर सुन्दर क्या आप भी हमें चुप रहना चाहिए हेलो कौन सुन्दर हाँ अमर मैं सुन्दर बोल रहा हूँ मेरा रेडियो को प्रोग्राम सुना हाँ वही सुन रहा था वेरी गुड यार अमर अब तो मैं इस लायक हो गया हो ना कि से रामशुरूप जी से राधा का रिष्टा मांगने के हिम्मत कर सको कि यार अमर मैं अब जल्द राधा से मिलूँगा I can't wait क्या मैं अपने दिल की तिजोरी में छुपे अपनी महबत के खजाने को राधा के चर्णों में उडेल दूँगा और वो मेरी फूजा के फूल अपने दामन में सिमेट लेगी और अमर जानते हो वो मुझसे क्या कहेंगी हाँ हाँ ये मैं तुमसे नहीं बताऊंगा हाँ मैं जानता हूँ क्या होने वाला है हाँ अमर तुम तो मेरी महबत के राजदा हो मेरे जिगरी दोस्त हो अच्छा दूआ दो तुम मुसे बड़े होना ये क्या मत दोस्त की दुआ के लिए भी गिर गिराना पड़ेगा सुन्दर मैंने हमेशा तरह शुक चाहा है जो होना है होकर रहेगा अच्छा थीक है बाबाई राधा सुन्दर तुमसे अपने प्यार के ज़हर करने आएगा इतने दिन तक सच्चाई को से चिपा कर हमने भूल की मेरे पास आने से पहले आपके उसे सब कुछ कहना नहीं है लेकिन वो हिम्मत मैं कहां से लाओं मैं आज तक आपके कहने से खामश्री दोस्ती के फर्ज में मेरे होंटो को सीधिया राधा अगर सुन्दर आशू भरी आप हो सकते क्या मार क्या तुम मेरे लिए अपने आपको कुछ क्याने के जरूरत नहीं पड़ेगे रधाधा